Diagnostic criteria for kleptomania. So uh, when we talked about the diagnostic criteria of for kleptomania, we need to be understand that what this D S M five has given us. Okay, so uh, D S M five हमें क्या बताता है? D S M five as usual हमें क्राइटेरियाज देता है from A to E. So A to E का जो क्राइटेरिया दे रहा है उसमें फर्स्ट क्राइटेरिया uh, जो है हम उसे अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, जिसमें वो क्या कह रहा है कि रिकरेंट फेलियर और to resist impulse to steal objects. ठीक है, यानी बच्चा जो है वो एक चीज़ को देखेगा, उसके अंदर ये अर्ज डेवलप होगी कि मैं इसे चोरी कर लूँ। मिसाल के तौर पर वो क्लास के अंदर बैठा हुआ है, उसके सामने आ, कोई कलरफुल बुक पड़ी हुई है जो उसके फ्रेंड की है, वो चाहेगा कि मैं इसको उठाकर अपने बैग में रख लूँ। ठीक है, दैट इज़ द अर्ज. और जैसे ही वो अर्ज उसके अंदर डेवलप होगी वो उसको रेजिस्ट नहीं कर पाएगा। रेजिस्ट नहीं कर पाएगा क्या मतलब है? यानी अगर वो अपने आप को रोकना भी चाहे कि I should not steal that stuff, तो वो उसको नहीं रोक सकेगा, उसको खुद पे कंट्रोल नहीं होगा। ठीक है, इसीलिए इस डिसऑर्डर को इम्पल्स कंट्रोल डिसऑर्डर के तौर पर भी क्लासीफाई किया जाता है कि that the child just want to grab that thing whatever he or she looks. तो वो जैसे ही उस चीज़ को स्टील करेगा तो उस ऑब्जेक्ट का जो भी वो ऑब्जेक्ट स्टील करेगा उसका ना तो वो पर्सनल यूज़ करेगा और ना ही उसकी कोई मोमेंट्री वैल्यू होगी। ठीक है, यानी ना तो वो उस चीज़ को स्टील करने के बाद अपने यूज़ में रखेगा, ऐसा नहीं होगा। अगर वो अपने यूज़ में रखेगा तो दैट इज़ स्टीलिंग. यूजुअली जो क्लेप्टोमेनिया के केसेस होते हैं उसके अंदर ये रिपोर्टेड होता है कि जब कोई चीज़ चोरी की जाती है, स्टील की जाती है, उसको अपने पास रखा जाता है, तो उसके थोड़े ही अरसे बाद या तो वो शख्स उसको फेंक देता है कहीं पे भी, या वो किसी को दे देता है। इट इज़ लेस लाइकली कि कोई भी चीज़ जो है क्लेप्टोमेनिया का जो क्लाइंट है वो अपने पास उसको रखे। ठीक है, but in the beginning yes they can hold the stuff for a while, but after uh, some time they just threw it out. Okay, then the B criteria, इसमें वो कहते हैं कि जो टेंशन है वो बहुत ज़्यादा उनके अंदर रेज होती है बिफोर द थेफ्ट. ठीक है, यानी the person might feel anxiety, might feel depression for thefting some stuff. For example there is a case जिसके अंदर एक खातून वाज रिपोर्टेड कि whenever she experience depression तो for making her mood better वो क्या करती थी, वो थेफ्ट करती थी, क्लेप्टोमेनिया था उससे। अब वो करती क्या थी कि उसका मूड जो है वो डिप्रेस हो रहा है तो she just went to the shop और वहाँ पर जैसे ही वो चीज़ों को देखती थी she has developed the urge to get them. और जब वो उनको स्टील uh, कर लेती थी तो उसके बाद she feel herself very good. और वो कह और उसका अकाउंट ये था कि मैं वो चीज़ ले आती थी, मेरा मूड बेहतर हो जाता था, and after a while I feel कि I have done wrong thing and I shouldn't do this thing, और फिर मुझे गिल्ट स्टार्ट हो जाता था, then I threw it out. ठीक है, तो the thing is कि जो फर्स्ट चीज़ है कि टेंशन जो है, सेंस ऑफ टेंशन जो है वो पेशेंट के अंदर डेवलप होगा। You can understand that in a way कि अगर आप टेंशन कहो तो that's mean कि there is some sort of affective disturbances in the person. Then pleasure gratification और relief at the time of committing the theft. जिस तरह मैंने अभी आपको साथ शेयर किया कि वो जब खातून अकाउंट दे रही थी तो she said कि जब मैं चीज़ को uh, उठाती हूँ या मैं उसको स्टील करती हूँ तो उस प्रोसेस में I feel pleasure. So that's mean कि वो जो एक्टिविटी है during that time the person feel him or herself in a thrill. तो वो जो थ्रिल की एक सेंस um, है that might give them the pleasure and gratification and they feel themselves relieved when they have done that thing. तो it might be कि क्लाइंट आपको इस किस्म का अकाउंट दे सकता है कि मुझे खुशी महसूस होती है जिस वक़्त मैं कोई चीज़ चुराता हूँ। मुझे वो ये भी कह सकता है कि मैं उस वक़्त बहुत पुरजोश होता हूँ जिस वक़्त मैं वो चीज़ चुरा रहा होता हूँ। तो this is some sort of statements which you can get from your client. Then D, the stealing is not committed to express anger. जिस तरह uh, हम ये बात कहते हैं कि जो कंडक्ट डिसऑर्डर है या एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर है उसमें लोग जो हैं वो दूसरों को हार्म करने के लिए आ, ऐसे एक्ट्स करते हैं जिसमें थेफ्ट आ जाता है, जिसमें स्टीलिंग आ जाती है। तो इस किस्म की कोई भी जिसे कहते हैं ना मोटिव उनका नहीं होता जो क्लेप्टोमेनिया के क्लाइंट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर किसी के अगेंस्ट एंगर नहीं होता। जो कंडक्ट डिसऑर्डर होता है या एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर होगा उसमें एंगर होगा टुवर्ड्स सर्टन पर्सन और उस एंगर को एक्सप्रेस करने के लिए they try to harm another person और उस हार्मिंग के लिए they were trying to steal some objects for that particular person. ठीक है, तो इसके अंदर इस तरह का कोई एलिमेंट नहीं होगा। जैसे अगर कंडक्ट डिसऑर्डर का कोई बच्चा है जिसको एंगर का प्रॉब्लम आ रहा है तो वो क्या करेगा, वो चीज़ों को तोड़ेगा। जिस तरह चलते चलते वो मार्केट में जा रहा है, किसी शॉप में गया है और वहाँ पे उसे गुस्सा आया हुआ है और he just did the shoplifting and went out. तो that is not something which can come into the kleptomania. Kleptomania में it might possible कि एफेक्टिव प्रॉब्लम है, यानी टेंशन उससे फील हो रही है और टेंशन फील हो रही है उसके दिमाग के अंदर बार बार ये अर्ज आ रही है कि I should go into the shop and should get something. तो वो उधर गया है, उसने कोई भी चीज़ देखी है, उसे उठाया है और उस प्रोसेस के दौरान वो ग्रेटिफिकेशन फील कर रहा है एंड आफ्टर दैट रिमोर्स का जो साइकिल है वो स्टार्ट हो गया। तो that is something very important. And secondly that should not be in response to delusion और हलूसिनेशन, यानी कोई ऐसा बिलीफ उसका नहीं होना चाहिए कि जी अगर मैं ये चीज़ उठा चोरी कर लूँगा तो फ़लाँ को नुकसान नहीं होगा या फ़लाँ को नुकसान हो सकता है। इस किस्म का कोई जो बिलीफ है, जो फर्म्ड बिलीफ है, जो अनशेकेबल है, इस किस्म का कोई थॉट प्रोसेस जो है वो उसका नहीं होना चाहिए। देन द हलूसिनेशंस, यानी जो एक्ट ऑफ स्टीलिंग है या एक्ट ऑफ थेफ्ट है वो किसी कमांड की सिचुएशन में उसको नहीं फील होना चाहिए, यानी उसको ऐसा नहीं फील होना चाहिए कि he or she is receiving the auditory commands from someone कि जो बाकी सब लोगों को नज़र नहीं आ रहे, ठीक है। एब्सेंस ऑफ स्टिमुलस होता है ना हलूसिनेशन, जिसमें हम कहते हैं कि एक शख्स को इसलिए एक शख्स ने ये एक्ट इसलिए किया क्योंकि उसको ये कमांड मिली थी कि उसको ये काम करना है, तो दैट्स मीन कि बाकी सब लोगों को वो चीज़ें नज़र नहीं आ रही, ना सुनाई दे रही हैं, but that particular person has that stimulus, feel that stimulus. तो दैट इज़ समथिंग कि in the absence of stimulus the person perceive the stimulus, ठीक है। तो हेलुसिनेशन के रिजल्ट के अंदर uh, वो वो एक्ट नहीं कर रहा, तो we need to be very much clear around these thing. Then we will go towards the D uh, E criteria which we already um, covered in the D, uh, कि जो uh, ये इनका एक्ट है क्लेप्टोमेनिया का वो कंडक्ट डिसऑर्डर, मैनिक एपिसोड या एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर से वेल डिफाइंड नहीं होना चाहिए। सो, जब भी आपने क्लेप्टोमेनिया का डायग्नोसिस करना है तो you must be clear in your head कि जो एक्टिविटी है, जो स्टीलिंग है, वो किसी एंगर के रिज़ल्ट में ना हुई हो, उससे उसको किसी किस्म का मोमेंट्री एडवांटेज ना हो रहा हो, ठीक है, और वो उस चीज़ को यूज़ ना कर रहा हो, ठीक है। तो और सेकेंडली जो क्लेप्टोमेनिया है उसके अंदर क्लाइंट जब आपको रिपोर्ट करेगा तो वो आपको क्या रिपोर्ट करेगा कि जो रेजिस्ट है वो अपने थॉट्स को रेजिस्ट नहीं कर पा रहा कि उसने वो चीज़ जो है उसको स्टील करना है। तो that is something which is very important. Thank you.